ओम शांति। आज 23 दिसंबर 2021 के साकार मधुर महावाक्य हैं। आज सतगुरुवार वरदानी दिवस पर हम गुरुओं के गुरु परम सतगुरु के समक्ष दृष्टि लेते हुए स्पेशल ब्लेसिंग्स लेंगे कि मैं सर्व प्राप्ति संपन्न आत्मा हूँ। बार बार ये दृश्य इमर्स करेंगे कि मुझे परम सतगुरु ने वरदान दिया है, मैं सर्व प्राप्ति संपन्न आत्मा हूँ। जो आत्माएँ प्राप्तियों से संपन्न होती हैं, उनके नैन चैन से, चेहरे से वो झलक और फलक दिखाई देती है। लेकिन उसके लिए हमारा हिम्मत और उमंग उल्लास अविनाशी बना रहना चाहिए। हिम्मत और उमंग उल्लास उन्हीं में हमेशा रहता है जो पास्ट को और जो पुराने संस्कार हैं, जो ईश्वरीय मर्यादाओं के विपरीत हैं, पुराने संस्कार, स्वभाव, कर्म, इन सबसे मरजीवा बन जाते हैं। अर्थात इन पुरानी बातों को छोड़कर जो पुराने संस्कार और कर्म हैं, उन सबसे जो मरजीवा बन जाते हैं, वही हमेशा उमंग उत्साह में रह सकते हैं। प्रतिज्ञा की सेटिंग कर लो। जब प्रतिज्ञा की सेटिंग कर लेंगे तो स्वतः ही जीवन उस प्रमाण चलता रहेगा। हमें अपनी प्रतिज्ञा सदा याद रखनी है, तब हिम्मत और उमंग उल्लास अविनाशी रह सकता है। स्लोगन में आज बाबा ने बहुत सुंदर बात कही है कि मेले हो या झमेले, आपको डबल लाइट रहना है, तभी कहा जाएगा कि ये धारणा मूर्त है। जीवन में कभी मेला है तो कभी झमेला है, दोनों में ही डबल लाइट रहना है। अगर झमेले भी आते हैं तो उसमें भी बाबा को नहीं भूलना, बल्कि मन और बुद्धि से हल्का रहना है। बाबा समझा रहे हैं कि ये पुरुषोत्तम संगम युग कल्याणकारी युग है, सुहावना संगम युग है, जिसमें बाबा स्वयं आते हैं पतितों को पावन बनाने के लिए। बाबा बेहद की रात में आते हैं, उनके आने का यादगार शिवरात्रि मनाई जाती है। शिव जयंती की बजाय शिवरात्रि कहना चाहिए, क्योंकि बाबा अवतरित होते हैं, आकर अज्ञान के अंधकार को ज्ञान रूपी दिन बनाते हैं। बाबा के आने से इशारा मिल जाता है कि अब नई दुनिया आने वाली है, इस पुरानी दुनिया को भूल जाना है। एक सेकंड में चढ़ती कला हो जाती है। जब बाबा को याद करते हैं, उठते बैठते चलते फिरते स्वतः ही चढ़ती कला हो जाती है। उतरने में चौरासी जन्म लगते हैं, बाबा याद दिलाते, सिर्फ एक मुझे याद करो तो आत्मा उड़ती कला का अनुभव करेगी। योग बल से आप सतयुगी राजाई प्राप्त करते हो, बाहुबल से नहीं, याद के बल से रावण पर, विकारों पर जीत पानी है। बाबा ने समझाया कि बाबा जब आते हैं तो बाबा स्वयं राजयोग सिखाते हैं। उस राजयोग से आप आत्मा ही पावन बन जाती हो। पतित आत्मा तो जा नहीं सकती। अब दैवी गुणों की धारणा किए बिना आप सतयुग में नहीं जा सकते। बाबा कांटों को फूल बनाने आए हैं, पहले स्वयं कांटों से फूल बनना है। ये सुख दुख का खेल बना हुआ है। बाबा ही मुक्ति, जीवन मुक्ति दाता है। बिना याद किए जीवन मुक्ति के मालिक नहीं बन सकते। अभी सब जीवन बंध में है। बाबा जीवन मुक्ति देने के लिए आए हैं। कोई भी आते हैं, बाहर बोर्ड पर देखते हैं लिखा हुआ है प्रजापिता ब्रह्मा कुमारी ईश्वर विश्वविद्यालय, पर कोई भी ये नहीं समझते कि ईश्वरीय फैमिली है, ईश्वरीय परिवार है, यहाँ कुमार कुमारियाँ सब हैं। जब तक कोई सात दिन का कोर्स ना करे तब तक उनकी बुद्धि में नहीं बैठ सकता कि बेहद का बाप वर्षा देने के लिए आए हैं। बहुत खुशी होनी चाहिए कि इस समय बाबा हमें वर्षा देने के लिए आए हैं और हम नई दुनिया में जा रहे हैं। आज चलते फिरते याद रहे, मैं सर्व प्राप्ति संपन्न आत्मा हूँ। मुझे अपने पुराने संस्कार, स्वभाव, जो भी पुरानी बातें हैं उनको फुल स्टॉप मर जीवा जन्म की स्मृति से समाप्त कर देना है। नया जन्म हुआ है, इस खुशी में रहना है। अब सुनते हैं मुरली विस्तार से।
ओम शांति। Good morning. बाबा कहते मीठे बच्चे, ये सुहावना कल्याणकारी संगम युग है जिसमें स्वयं बाप आकर पतित भारत को पावन बनाते हैं। प्रश्न है, संगम युग पर जब आप आते हैं तो उनके आने से और कौन सा इशारा मिल जाता है? उत्तर, इस पुरानी दुनिया के अंत होने का इशारा सबको मिल जाता है, क्योंकि बाप आते ही हैं पति सृष्टि के अंत करने, इसलिए विनाश का साक्षात्कार भी होता। अभी तुम्हें नई दुनिया के झाड़ भी दिखाई दे रहे हैं। गीत है, तुम्हें पाके हमने जहाँ पा लिया, ज़मीं तो ज़मीं आसमां पा लिया। ओम शांति।
वास्तव में कहना चाहिए रूहानी बच्चों प्रीत रूहानी बाप की गुड मॉर्निंग, क्योंकि बच्चे जानते हैं बाप आते हैं रात को दिन बनाने। ये भी हिसाब किया जाता है आखिर में भी बाबा आते किस समय हैं, किस समय आते। ज़रूर बारह बजकर एक मिनट हुआ होगा तब बाबा ने शरीर में प्रवेश किया होगा। ये है बेहद की रात और दिन। अपने बच्चों से कहते हैं हम आकर रात को दिन नरक को स्वर्ग बनाते हैं अथवा पति दुनिया को पावन दुनिया बनाते हैं। समझ में आता है कि बाबा का आना रात्रि को कहा जाता, इसलिए शिवरात्रि कहते हैं। आते ही हैं रात को दिन बनाने। उनकी कोई जन्म पत्री है? कृष्ण जयंती की तो तीस तारीख है, पर इनको बहुत दूर ले गए, अर्थात द्वापर युग में ले गए। बाकी सिर्फ रात मनाते हैं। कृष्ण का जन्म सम्मत तीस तारीख सब जानते हैं। वास्तव में बाबा की तो रात को आने का है। तुम बच्चे कहेंगे शिव की शिव बाबा की रात्रि। भारत में मनाते भी हैं शिवरात्रि, शिव शिव जयंती भी कहते हैं। वास्तव में शिव जयंती नहीं कहना चाहिए, क्योंकि जयंती हो तो मरंती हो, पर बाबा तो जन्म मरण से रहित है, इसलिए शिवरात्रि कहना ठीक है। ये स्वयं शिव बाबा कर बताते हैं। शिव बाबा बताते हैं कि जब आधा कल्प की रात्रि पूरी हो, दिन शुरू होता है। ये गीता का एपिसोड रिपीट हो रहा है। मौत का तूफान भी सामने खड़ा है, पति दुनिया भी बराबर है। ये कलयुग का अंत है। मुसीबतें भी सामने हैं। समझते हैं ये वही महाभारत लड़ाई है जिसके लिए शास्त्रों में गायन है। नेचुरल क्लैमिटीज द्वारा पुरानी दुनिया का विनाश होना ही है। तो ज़रूर गीता का भगवान आया। मीरा का कृष्ण से कितना प्यार था, वो उनकी याद में डांस करती थी। बहुत नामी ग्रामी शिरोमणि भक्तों में गाई जाती है। कृष्ण को याद करती थी, उसको उसका साक्षात्कार होता था। कृष्ण से प्रीत थी, साक्षात्कार में देखती थी, इसलिए पवित्र रहना चाहती थी। जानते हैं वहाँ विकार तो होता नहीं। कृष्ण से प्रीत लगी तो पवित्र तो बनना पड़ेगा।
पति तो कृष्ण के साथ मिल ना सके। मीरा पावन रही, इसलिए उसकी महिमा है। ये सब राज बाबा समझाते हैं। सतयुग में लक्ष्मी नारायण का राज्य था तो जीवन मुक्त थे। उस समय संख्या बहुत थोड़ी थी, इस समय कितने करोड़ों मनुष्य हैं। सतयुग में इतने नहीं थे, बाकी उस समय सब कहाँ थे? उस समय सब मूल वतन में थे। तो बाप आकर सृष्टि के आत्मधन की नॉलेज अभी हमें देते हैं। अब हम जानते हैं पति सृष्टि का अंत है। वह तो समझते कलयुग जन बच्चा है, चालीस हजार वर्ष पड़े हैं, परंतु बाबा कहते बच्चे कलयुग का अंत होने वाला है। तभी बाप आकर ये सारी नॉलेज सुनाते हैं। ऊंचे तो ऊंचा भगवान, उनका जन्म भी जहाँ होता, आते भी संगम पर हैं और अंत होने के अंत होने का इशारा देते हैं। संगम पर आकर बताते हैं कि अब सृष्टि का अंत होने वाला है। विनाश का साक्षात्कार भी कराया, अर्जुन के लिए दिखाया, साक्षात्कार हुआ। तुम बच्चों ने, तुम बच्चों में भी बहुतों ने साक्षात्कार किया। जितना जितना नज़दीक आएंगे, जितना जितना बाबा के नज़दीक आएंगे तो देखने में आएगा कि अब हमें घर जाना है, तो सब बातें याद आएंगी। अंत में तुम्हें भी बहुत साक्षात्कार होते रहेंगे। मुक्ति धाम में जाकर फिर जीवन मुक्ति में आना है। तुम जानते हो कि बराबर भारत विश्व का मालिक था, यही स्थापना हो रही है भविष्य नई दुनिया के लिए। इसी संगम युग पर स्थापना होनी है। तुम ब्राह्मण हो ही संगम युग पर। ये संगम युग सुहावना कल्याणकारी युग है। यहाँ से पतित भारत पावन बनता है। बाप भी कल्याणकारी, आते भी भारत में है। बाप कहते मीठे बच्चे, अब तुम्हारे चौरासी जन्म पूरे हुए, अब तुम पतित हो, सब भ्रष्टाचारी हैं। तुम श्रेष्ठ देवी देवता थे, सतयुग में श्रेष्ठ देवी देवता थे, फिर सतयुग के बाद त्रेता द्वापर कलयुग में आए। अभी ब्राह्मण बने हो, फिर देवता बनना है। फिर कल्प के अंत में बाप आकर प्रजापिता ब्रह्मा द्वारा फिर नई दुनिया की स्थापना करते हैं। बाबा ने कितना समझदार बनाया। जब स्वर्ग था आप सभी बेसमझ होने के कारण कंगाल बन गए। जब देवी देवताओं का राज्य था तो भारत कितना ऊंचा था, कितना धनवान था। कहते भी हैं स्वर्ग था, लक्ष्मी नारायण का राज्य था। बाकी शास्त्रों में ऐसी ऐसी बातें लिख दी जो लोग समझते हैं कि वहाँ भी असुर थे। हर एक आत्मा को अविनाशी पाठ मिला हुआ है। आत्मा शांति धाम से आती है पृथ्वी पर पाठ बजाने। आत्मा भी अविनाशी है, ड्रामा भी अविनाशी है, आत्मा का पाठ भी अविनाशी है। परम धाम की रहने वाली है, चौरासी जन्म गाए हुए हैं। मनुष्य तो कह देते चौरासी लाख जन्म, परमात्मा को पत्थर भीतर कह देते, यानी उनकी कितनी गिलानी करते हैं। बाप फिर भी आकर भारतवासियों का कल्याण उपकार करते हैं, उनको स्वर्गवासी बनाते हैं। रावण आकर अपकार नरक बना देता। ये खेल है दुख सुख का, ये है कांटों का जंगल। बाप आकर कांटों को फूल बनाते हैं। बड़े ते बड़ा कांटा काम बेकार। अभी बाप कहते मैं आया हूँ तुम्हें पावन बनाने। जो पावन बनेंगे वही पावन दुनिया के मालिक बनेंगे। जो पावन बनेंगे वही पावन दुनिया के मालिक बनेंगे। बाप आए हैं सहज राजयोग सिखाने। कहते हैं मुझ अपने माशू को याद करो। सभी आत्माएं एक आशु पर, एक माशुक पर आशिक हैं। वे आकर सबको ले जाते हैं मुक्ति धाम। परंतु बाबा कहते पतित आत्मा चल नहीं सकती, शांति धाम में पतित आत्मा चल नहीं सकती, इसलिए मुझे याद करो तो खाद निकल जाए। तो बाप कहते उठते बैठते मुझे याद करो। इन साधु संत महात्माओं का भी उद्धार करने मुझे आना पड़ता है। तमो प्रधान मनुष्य इन बातों को समझते नहीं, वह जो कहते सत्सत करते रहते, किसी के बायोग्राफी को जानते नहीं। बाप आकर इन सब का ज्ञान देते हैं। इसको कहा जाता है स्पिरिचुअल नॉलेज। बाबा कहते दुनिया में एक भी मनुष्य नहीं जो परमपिता परमात्मा को यथार्थ रीति जानते हों। मनुष्य होकर बाप को ना जाने तो उसे क्या कहेंगे, बेसमझ। देवताओं के आगे जाकर महिमा गाते हैं।
आप सर्वगुण संपन्न हैं हैं तो दोनों मनुष्य, पर ये है कांटों का जंगल। बाप इस समय आकर कांटों से फूल बनाते, अर्थात मनुष्य देवता बनाते। अब बाबा कहते जी है ईश्वरी परिवार इतने ढेर बीके हैं, इससे अंधश्रद्धा की तो बात ही नहीं। बाप, माता पिता और बच्चे, ये ईश्वरी परिवार है। वह तो समझते हैं ये कोई इंस्टीट्यूशन है, अरे ये तो फैमिली है, कुमार कुमारियाँ माँ बाप तो घर हुआ ना। इस समय बाप आए हैं सबको बेहद का वर्षा देने के लिए। अच्छा, मीठे मीठे सिक्के लदे बच्चों प्रीत माता पिता बाप दादा का याद प्यार, गुड मॉर्निंग। रूहानी बाप की रूहानी बच्चों को नमस्ते। रूहानी बच्चों की रूहानी बाप दादा को नमस्ते, नमस्ते बाबा, गुड मॉर्निंग। शुक्रिया बाबा, शुक्रिया। अब धारणा के लिए मुख्य सार, चढ़ती कला में जाने के लिए उठते बैठते एक बाप की याद में रहना है। चढ़ती कला में जाने के लिए उठते बैठते एक बाप की याद में रहना है। बाप समान सभी पर उपकार करना है। दूसरा, ज्ञान अमृत पीना और पिलाना है। कांटों को फूल बनाने की सेवा करनी है। अब आज का वरदान, मरजीवा स्थिति द्वारा हिम्मत और हुलास की अविनाशी स्टैंप लगाने वाले प्राप्ति संपन्न भव। मरजीवा स्थिति द्वारा हिम्मत और हुलास की अविनाशी स्टैंप लगाने वाले प्राप्ति संपन्न भव। जो प्राप्तियों से संपन्न होते हैं उनके हर चलन नैन चैन से उमंग उत्साह दिखाई देता है, सदा खुशी में रहते हैं। हिम्मत हुलास की अविनाशी स्टैंप लगाने के लिए अपने पास्ट के व ईश्वरी मर्यादाओं के विपरीत जो संकल्प, स्वभाव, संस्कार हैं, कर्म हैं, उनसे मर्जीवा बनो। प्रतिज्ञा रूपी स्विच को ऑन करो, प्रैक्टिकल में प्रतिज्ञा परमान चलते रहो। हिम्मत के साथ हुलास हो तो प्राप्ति की झलक दूर से दिखाई देगी। स्लोगन है, मेले व झमेले में डबल लाइट रहने वाला ही धारणा मूर्त है।
ओम शांति। आज की अव्यक्त मुरली जरूर सुने। उसके लिए ऊपर दिए गए बॉक्स को टच करें।